तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Nubia की तरफ से उनका न्यू स्मार्टफोन जो लॉन्च हो चुका है चाइना में red magic 7 pro के बारे में। ये काफ़ी ज़बरदस्त स्मार्टफोन है दोस्तों, इसके अंदर आपको काफ़ी ज़बरदस्त स्मार्टफोन के फीचर देखने के लिए मिल जाते हैं और ये एक गेमिंग स्मार्टफोन है दोस्तों। सो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले red magic 7 pro के अंदर आपको क्या क्या ऐसे बेहतरीन से स्पेसिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएंगे और किस प्राइस पॉइंट पर यह लॉन्च हुआ है चाइना में। सो दोस्तों बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो। इसी प्रकार का mobile related content daily upload होता रहता है हमारे चैनल पर, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। स्टार्ट करते हैं हमारी ये बेहतरीन सी वीडियो।
It's not a game, it's a rage thing.
सो दोस्तों यहाँ पर हम डिस्प्ले की बात करें तो 6.8 इंच का F H D plus super AMOLED display यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पर आपको 165 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट भी देखने के लिए मिल जाता है। वही यहाँ पर आपको 720 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी देखने के लिए मिल जाता है। मतलब काफ़ी अच्छा बड़ा डिस्प्ले आपको देखने के लिए मिल जाता है और काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस यहाँ पर आपको डिस्प्ले वाइज देखने के लिए मिल जाएगी और काफ़ी यहाँ पर अच्छा डिस्प्ले आपको देखने के लिए मिल जाता है। सो दोस्तों इसके अंदर आपको काफ़ी पंची कलर्स देखने के लिए मिल जाएंगे और 780 हर्ट्ज का यहाँ पर आपको टच सैम्पलिंग रेट भी देखने के लिए मिल जाता है। मतलब जो आप गेमिंग करने वाले वो यहाँ पर आपको काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस देखने के लिए मिल जाएगा। सो दोस्तों डिस्प्ले वाइज तो कोई भी प्रॉब्लम इस स्मार्टफोन में आपको देखने के लिए नहीं मिलने वाली। डिस्प्ले काफ़ी ज़बरदस्त इस स्मार्टफोन का देखने के लिए मिल जाएगा। प्रोसेसर की बात करें तो क्वालकॉम की तरफ से आने वाला उनका new processor Qualcomm Snapdragon 8 generation 1 का यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अंदर आपको नेक्स्ट लेवल गेमिंग भी कर सकते हो और काफ़ी तगड़ी परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। प्रोसेसर काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर। काफ़ी तगड़ा स्मार्टफोन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा ये red magic 7 pro। सो दोस्तों वही तो यहाँ पर हम कैमरास की बात करें तो ट्रिपल कैमरा सेटअप यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। 64 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको मेन सेंसर देखने के लिए मिल जाएगा। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड सेंसर होने वाला है और 2 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको और एक सेंसर देखने के लिए मिल जाएगा। कैमरा सेटअप डिसेंट सा यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सो दोस्तों इसके अंदर आपको काफी डिसेंट से कैमरा सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा, क्योंकि ये गेमिंग स्मार्टफोन है तो यहाँ पर आपको प्रोसेसर डिस्प्ले काफी तगड़ा देखने के लिए मिल जाता है। वही तो यहाँ पर हम फ्रंट कैमरे की बात करें तो 16 मेगापिक्सल का यहाँ पर आपको अंडर डिस्प्ले सेल्फी कैमरा भी देखने के लिए मिल जाता है। कैमरा सेटअप काफी डिसेंट सा यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। वही तो यहाँ पर हम बैटरी के सेटअप की बात करें तो 5000 एम एच की बड़ी सी बैटरी है इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाती है और यहाँ पर आपको 135 वाट का फास्ट चार्जर भी देखने के लिए मिल जाता है। बैटरी सेटअप तो काफी जबरदस्त इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाता है। वही यहाँ पर हम मेमोरी वेरिएंट की बात करें तो twelve G B RAM, one twenty eight G B storage, sixteen G B RAM, two fifty six G B storage, eighteen G B RAM, five one twelve G B storage, ऐसे तीन मेमोरी वेरिएंट इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाती है। और इसके अंदर आपको सिक्स जी बी का वर्चुअल रैम सपोर्ट भी देखने के लिए मिल जाता है। इसके अंदर आपको एंड्रॉइड 12 देखने के लिए मिल जाता है। L P D D R five RAM इसके अंदर आपको देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पर आपको U F S three point one storage देखने के लिए मिल जाता है। वाईफाई 6 होने वाला है। ब्लूटूथ 5.2 का सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा।
इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है और फेस अनलॉक का भी सपोर्ट यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाता है। Nubia red magic 7 pro काफी जबरदस्त स्मार्टफोन है दोस्तों और इसके अंदर आपको RGB भी देखने के लिए मिल जाता है बैक साइड में। सो दोस्तों ये काफी जबरदस्त स्मार्टफोन है और ये चाइना में लॉन्च हो चुका है। सो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। इसी प्रकार का mobile related content daily upload होता रहता है हमारे चैनल पर, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।